उत्तरपरदेश के जिला बरेली में छे दिन पहले चोरों की गोली लगने से गायल व्यापारी स्रीकान पार्टिल ने मंगलवार रात आठ बजे अस्पताल में दम तूर दिया इस से आवला और बरेली में पुलिस के खलाब गुस्सा भड़क उठा आवला में बजार को बन करके व्यापारियों ने हंगामा काटा मौके पर कैबिनेट मंत्री धरंपाल सिंग पहुचे लोगों को समझा कर उन्हें सांत कराया और कारवाई का आस्वासन दिया इस से आवला और किसी दुनिया आपके साथ खलाओ कर लगे जाथा हूँ उधर बरेली में भी व्यापारी की मौत हो जाने के विरोध में राष्ट जागरा उद्धोग व्यापार मंडल बरेली द्वारा सिटी मजिस्टेट को ग्यापन दिया बता दे महुला बाग मकसी इपको कालोनी के रहने वाले 44 साल के स्रीकान पाटिल उर्फ मराठा महुला पक्का कट्रा में सुनार का कारोबार करते थे रस्पतिवार को वो अपने मकान की रखवाली के लिए रात में वही लेटे हुए थे रात करीब एक बजे उनके मकान में चोरी के लिए पहुँचे तीन चोरों ने उन्हें जाकते देखा तो लोट गए और फिर कुछ दूर अनुपुरा महुला में रहने वाले सालिक राम के मकान का ताला तोड़ने लगी बाहर निकले सिरिकान ने उन्हें ताले तोड़ते देखा तो सोर मचा कर एक चोर को दबोच लिया उठा पटक के बीच चोर ने तमंचा निकाल कर उनके पेट में गोली मार दी गंबीर घायल सिरिकान को बरेली के एक निजी अस्पताल में भरती कराया गया जहां मंगलवार रात करीब आठ बजे उन्होंने दम दोर दिया उनकी मृत्यू की सूचना कस्वे में पहुची तो उनके घर पर सैकड़ो लोग इघटा हो गए कस्वे के व्यापारी नेता अत्पताल रवाना हो गए व्यापारीयों ने बताया कि सिरिकान की जान पुलिस की नादामी की वजह से गई है देखिये व्यापारीयों ने क्या कहा जो अब तक घटा इस तल पे ज्यादा दोड़ भाग ने कर रहा है ना मरीज को देखने आये तो उस समय हम लोगों कहने के वार्चूद एक बार आए ऐसे को निलंबत किया जाए आउला से हटाए बरेली जिले में आवला तस्सील में ये बहुती दुकत गटना गटी है जो हमारा सोने चांदी का वर्कर था प्यापारी था हमारा उसके 19 तारीकी रात में उसके घर के सामने वाले घर में कुछ डखेत लूट की इरादा करके उस घर के दरवाजे को तोड रहे थे उसके आवाज सुनके ये स्रिकांत पाटी जो है उसके आवाज सुनके उनने शोर मचाया और इन लोगों ने एक चोर को दबोचा और उस चोर को छोड़ाने के चक्कर में उसके सातियों ने उसके पेट में गोली मारी और अत्यंत दुर्दे भी गटना है कि जिसका चार-प कोटा सा परिवार और ये डकेतों के कारणा में से इसके दुर्दवी मौत हो गई है इसके परिवार को कुछ ना कुछ मौज मिले और इसके परिवार के किसी सदस को सरकारी नोकरी मिले और इस गटना का अभी तक आवला पुलिस ने कोई भी खुलासा नहीं किया है कि हम मान अब विजित है, तो इन इसकारी की राव की घटना है, जहां हमारे वैपारी ने एक भादुनी का परीचा रहते हुए, एक परी घटना हो सकती थी, जब वो मेत हो गया था, और वो उसका बचाने के लिए उसके तुम जाने उचावर करें, और उसके बावजूर भी कोई अध कोई अधिकारी 6 संग का परीचा लेने नहीं पहुचा, और हम लोगों ने वहाँ संपर्क में आया, हमने अधिकारी उसकायत करें तो इसके अधिक्टर आउला पहुचे, और आज 5-6 दिन बीतने के बावजूग भी कोई सुग्रुभाट नहीं है, किसी की कोई धर्तकर नह कर रही है, तो आज हम समस्थ वर्पार मेंटर पतातेकारी के लिए, जिस मांग करने आए हैं, कि इस धर्त नहीं से वर्पार हो, और जो भी पुलिस लापावाई कि इसमें चलते हैं, जो भी एक मावज़ा दे सकते हैं, क्योंकि वो एक चानली सोना दिलाने का काम करते थे, वर्पारी थे, तो उनके कच्छा परिवार है, उनके परिवार को पुलिस सरकारी मावज़ा है।